नमस्कार दोस्तों, Pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Suez Canal के इतिहास के बारे में और उसकी Geopolitics के बारे में। पिछले डेढ़ सौ सालों में इस कैनाल पर कई इंपॉर्टेंट घटनाएं रही हैं। ये canal world war one, world war two और Suez Crisis जैसी कई इंपॉर्टेंट जियोपॉलिटिकल इवेंट्स का साक्षी रहा है। लेकिन अभी ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि एक जहाज टेढ़ा होकर यहां पर फंस गया है। तो MV Evergiven, कई लोग कंफ्यूज हैं नाम में कि एवरग्रीन लिखा हुआ है जहाज पर और सब नाम एवर गिवन क्यों ले रहे हैं। तो देखो, एवर गिवन जहाज का नाम है और एवरग्रीन जो है वो इस कंपनी का नाम है जो इसको ऑपरेट कर रही है। इस जहाज के फंसने के कारण Suez Canal में पिछले कुछ दिनों से एक लंबा ट्रैफिक जाम लग चुका है। मालवाहक जहाजों का ये ट्रैफिक जाम कितना बड़ा हो चुका है मैं आपको मैप में दिखाता हूं। तो ये एक लाइव ट्रैकर है जो जहाजों को ट्रैक करता है और ये देखिए Suez Canal का दक्षिणी एंट्रेंस है। इस दक्षिणी एंट्रेंस में ये सारे जितने रेड और ग्रीन डॉट्स आपको नजर आ रहे हैं, these are all ships. तो देखिए ये वो जहाज़ है जो फंसा हुआ है, MV Evergiven टेढ़ा हो रखा है और इसके आसपास कई सारी छोटी बोट्स हैं जो इसको, अ, बाहर निकालने के लिए कोशिश कर रही हैं। लेकिन ये जितने भी ग्रीन और रेड डॉट्स हैं, these are all large container ships और ये सब एंकर डालकर खड़े हैं रेड सी में, I am sorry Gulf of Suez में, कि कब हमारी बारी आएगी। कैनाल के उत्तरी छोर पर क्या स्थिति आई है वो भी देख लेते हैं। तो देखिए बीच में एक तो ये ग्रेट बिटर लेक आता है, तो जो रास्ते में थे उनको यहाँ बीच में एंकर डालने के लिए बोल दिया गया है, तो ये सारे जहाज़ यहाँ रुके हुए हैं। और उसके अलावा ये है उत्तरी छोर, तो ये है पोर्ट सईद, और पोर्ट सईद से नॉर्थ में अगर हम देखें तो देखिए एक सेकंड लगेगा अभी मैप में लोड होने में जहाज़ों को। तो देखिए इतने सारे जहाज़ हैं जो एंकर डालकर खड़े हैं कि कब हमारी बारी आएगी और कब हम Suez Canal को क्रॉस करेंगे। तो ये ट्रैफिक जाम दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। Suez Canal बनकर चालू हुआ था 1869 में। ये बात स्कूल में हर बच्चे को रटाई जाती है, बेसिक जीके का हिस्सा है, आपको भी मालूम होगी। लेकिन मैं आपको यहाँ पर ये बताता हूँ कि Suez Canal के बनने से पहले व्यापार की क्या स्थिति थी। तो देखिए यूरोप से जो भी व्यापार आता था वो मोस्टली मिडीवल टाइम्स में Egypt या फिर यहाँ पर आया जो लेवांट वाला एरिया है, आज का जो इसराइल लेबनान वाला एरिया है, यहाँ से वो ऊँटों पर लाद कर इस तरह से रेगिस्तान को क्रॉस करके पहुँचता था। एक रास्ता तो, तो यहाँ पर जो आज का कुवैत या इराक वाला एरिया है, तो यहाँ से वो आगे अगेन समुद्र के रास्ते से या फिर यहाँ Egypt पहुंचकर थोड़ा सा यहाँ ज़मीन पर चलकर और अगेन रेड सी में समुद्र के रास्ते से आगे भारत या चाइना या एशिया के अन्य देशों की तरफ चला जाता था। तो ये मोस्टली होता था। तो इसमें बीच में कुछ लैंड जर्नी है। तो ये दिमाग तो हज़ारों साल से लोग लगा रहे थे कि क्यों ना हम इतने से एरिया में एक कैनाल बना दें कि जिससे जहाज़ यहाँ से क्रॉस करके आगे चला जाए। लेकिन जब से 1869 में Suez Canal ओपन हुआ है तब से ये रास्ता काफ़ी सुगम हो गया है, क्योंकि ऊँटों पर सामान लाद कर क्रॉस करवाना डेजर्ट में कोई छोटी-मोटी बात नहीं थी। It was a very tiring task और इसमें डकैतों वगैरह का भी डर रहता था, बहुत सारे लूटपाट भी हो जाती थी। तो इसीलिए जब एक ही जहाज़ में बैठकर एक इंसान इटली से भारत पहुंच सकता है तो वो काफ़ी कन्वीनियंट हो गया, बीच में कहीं ऊँट वगैरह आपको बैठने की ज़रूरत नहीं है। तो ये 1869 के बाद से पॉसिबल हुआ है। अगर आपसे कभी इस कैनाल की एग्जैक्ट लोकेशन पूछी जाती है तो आप जवाब क्या देंगे? Isthmus of Suez. Isthmus of Suez वो एरिया है जो अफ्रीका और एशिया को जोड़ता है। तो ये जो लाल रंग में मैं हाईलाइट कर रहा हूं, this is the isthmus of Suez, और इसी के अंदर एक आर्टिफिशियल बाउंड्री बना दी है अब अफ्रीका और एशिया की इस Suez Canal ने।
अगर ये पूछा जाए कि ये कौन से दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करती है, तो एक तरफ है मेडिटेरेनियन सी और दूसरी तरफ जो भी आपको ऑप्शन में मिले रेड सी या Gulf of Suez, more correct would be Gulf of Suez. 193 kilometres इसकी लंबाई है और ये दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाला कैनाल है। It is the most trafficked waterway of the world. और इसमें बड़े टैंकर्स आते हैं। इसकी सबसे खास बात यह है कि ये छोटा नहीं है, ये कैनाल मैक्सिमम साइज का है, तो दुनिया में जो बड़े से बड़े जहाज़ हैं वो इसको क्रॉस कर सकते हैं। तो जैसे अभी जो MV Evergiven, अ, अटका है वो ऑलमोस्ट 400 मीटर लंबा है, which is one of the largest ships in the world. इसका उत्तरी छोर है पोर्ट सईद और दक्षिणी छोर है Suez. MV Evergiven जब फंस गया कैनाल में तो कई लोगों ने कहा कि ये पायलट कैसे चला रहा था, इसको एक्सपीरियंस नहीं था क्या, नया ड्राइवर था क्या। ऐसा नहीं होता है। जब भी कोई जहाज़ Suez Canal में एंटर करता है तो Suez अथॉरिटी के अपने कैप्टन या अपने पायलट्स इन जहाज़ों पर चढ़ते हैं और वो उसे कैनाल क्रॉस करवाते हैं। तो इस तरह की छोटी-छोटी बोट्स में इनके अपने ट्रेंड पायलट्स हैं जो दिन रात यही काम करते हैं, केवल जहाज़ों को पार करवाते हैं Suez Canal, वो जाकर इस जहाज़ को स्टीयर करते हैं। हर जहाज़ को, केवल MV Evergiven नहीं, जितने भी बड़े कंटेनर शिप्स आते हैं उनमें सब में ये कैप्टन जाते हैं। और एक आदमी पूरा एक 193 किलोमीटर क्रॉस नहीं करवाता, चार जगह चेंज होता है। तो आप मान के चलो कि एक व्यक्ति को केवल 50 किलोमीटर का एक्सपर्टीज है, वो दिन रात यही काम करता है कि केवल उस 50 किलोमीटर में जहाज़ों को चलाता है। तो उससे ज़्यादा एक्सपीरियंस और कौन हो सकता है। और इसमें टोल भी बहुत लगता है। एक जहाज़ को Suez Canal क्रॉस करने के लिए ऑलमोस्ट हाफ मिलियन डॉलर्स देने पड़ते हैं। फाइव हंड्रेड थाउजेंड डॉलर की इसमें लगभग एक फुल साइज कंटेनर जो जहाज़ है अगर वो क्रॉस करता है तो उसको ऑलमोस्ट 500,000 यूएस डॉलर देने पड़ते हैं। चार नब्बे, चार अस्सी के आसपास होता है, कभी-कभी 5 के ऊपर भी चला जाता है। हाफ मिलियन डॉलर आप याद रख सकते हो। तो इतना पैसा दे रहे हैं तो फिर सुविधा भी पूरी दी जाती है। इनके खुद के Suez अथॉरिटी के पायलट्स आकर इनको क्रॉस करवाते हैं इन जहाज़ों को। और इसके अलावा भी कई छोटे-मोटे नेविगेशनल एड्स हैं जो हेल्प करते हैं जहाज़ों की। तो जैसे ये बुईज आपको नज़र आ रहे हैं, ये गाइड करते रहते हैं जहाज़ों को। और इस तरह के ये जो शिप्स हैं, जैसे ये जो आगे चल रहा है शिप क्या है, ये छोटी नौका है, ये सारे Suez Canal अथॉरिटी के हैं। तो ये इनको गाइड करने का काम करते हैं क्योंकि यहाँ से काफ़ी ट्रेड निकलता है। 12% ग्लोबल ट्रेड दुनिया का Suez Canal से पास होता है और 10% ऑयल, सी बॉन्ड ऑयल यहाँ से पास होता है, 8% ग्लोबल एलएनजी। अब आते हैं हम कैनाल एस्पेक्ट पर। तो कैनाल कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं है, काफ़ी पुरानी है, हज़ारों साल पुरानी टेक्निक है। Egypt, मेसोपोटामिया, हड़प्पन सिविलाइजेशन, इन सभी में हमें कैनाल देखने को मिलते हैं। प्राइमरीली इनका इस्तेमाल होता था खेती-बाड़ी के लिए, लेकिन Egypt में या कई जगह नेविगेशन के लिए भी इस्तेमाल किए जाते थे, यानी कि बोट चलाने के लिए। तो ऐसा नहीं है कि Suez Canal कोई पहला कैनाल है यहाँ पर बनाया गया हो। हज़ारों साल पहले Egypt के राजाओं ने, फैरोज ने इस प्रकार के कैनाल बनाए थे। जी हाँ, आज जहाँ Suez Canal है वहाँ पर अभी से 4000 साल पहले भी एक कैनाल बनाया गया था 1887 बीसी में। अभी जो मॉडर्न Suez Canal है वो कब बनकर तैयार हुआ था? 1869 एडी में। उससे एग्जैक्टली, चलो एग्जैक्टली नहीं, 4000, लगभग 4000 साल पहले एक और कैनाल बनाया गया था इसी एरिया में, रेड सी को मेडिटेरेनियन से कनेक्ट करने के लिए, लेकिन डायरेक्ट कनेक्टिविटी नहीं थी। मैं बताता हूँ कैसे। तो देखो ये नाइल नदी बह रही है, ये डेल्टा वाला रीजन है, इस मैप में देख लो, तो ये नाइल नदी है, उसका डेल्टा है। अभी Suez Canal यहाँ बना हुआ है, है ना। तो ये जो कैनाल है ये अप्रोक्सीमेटली यहाँ बना हुआ था। आपको इसके अवशेष अभी भी नजर आते हैं। इनफैक्ट आप यहाँ देखोगे तो एक चैनल आपको यहाँ जो नजर आएगा ये वो पुराना चैनल है। तो क्या होता था कि देखो बोट आई यहाँ से मेडिटेरेनियन से, नाइल नदी से होते हुए, यहाँ से होते हुए यहाँ पहुंच जाते थे। इस प्रकार से कनेक्टिविटी थी, इनडायरेक्ट था लेकिन कनेक्टिविटी उपलब्ध थी। बड़ी बोट्स नहीं जाती थी। आज ऐसा नहीं है कि आज जैसे बड़े-बड़े जहाज जा रहे हैं, इतना बड़ा कैनाल नहीं था, छोटा सा कैनाल था, लेकिन हाँ उसमें बोट्स क्रॉस कर जाती थी। तो अभी वाला Suez Canal तो प्रॉपर मॉडर्न कंस्ट्रक्शन है, तो ये वाला उस समय कंस्ट्रक्टेड था, लेकिन कनेक्टिविटी कैसे थी नाइल नदी से। यहाँ पर ये बिटर लेक्स जो हैं ये पुराने लेक हैं और इनसे कनेक्ट करके ये वाला जो आप लेक वाला एरिया देख रहे हो ना, ये बिटर लेक से आगे एक कनेक्टिविटी यहाँ पर पोर्ट ऑफ Suez जहाँ पर आज स्थित है, यहाँ तक ये कनेक्टिविटी कर दी जाती थी। तो इस कनाल को कहा जाता था कनाल ऑफ द फैरोज। इसको जिस फैरो ने बनाया था उसका नाम हमारे लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि हमें Egypt पीएससी नहीं देना है, लेकिन बस इतना याद रखना कि नाइल नदी के डेल्टा से ईस्ट की तरफ ये कैनाल बनाया गया था। तो आज का जो मॉडर्न कैनाल है एग्जैक्टली उस जगह पर नहीं था, थोड़ा बहुत ये इतना सा पोर्शन आज मॉडर्न वाली जगह पर था लेकिन पूरा नहीं था। और ये कैनाल मोस्टली जब फ्लड आता था नाइल नदी में तब तो अच्छे से नेविगेबल होता था, दूसरे समय पर भी होता था लेकिन during floods it was more navigable, जब वहां पर बारिश में फ्लड्स आ जाते हैं उस समय। तो इसको कहा जाता है कैनाल ऑफ द फैरोज। याद रखने लायक पॉइंट यह है कि 4000 साल पहले वहां पर एक कैनाल था। बस इतनी सी बात भी अगर याद रख लो तो आपका काम हो जाएगा। और ये गल्फ ऑफ Suez को कनेक्ट करता था नाइल नदी से, ना कि डायरेक्टली मेडिटेरेनियन से। ये दूसरा पॉइंट है जो आपको याद रखना चाहिए। अब फैरोज द्वारा बनाया गया ये कैनाल कई बार खराब हो गया, उसकी अपकीप अच्छे से नहीं हुई, रख रखाव ठीक से नहीं हुआ, और ये डेजर्ट एरिया है तो यहाँ पर आंधियाँ काफ़ी आती है, तो आंधी आती है तो क्या सिल्ट मिट्टी बहुत जमा हो जाती है, तो वो उसमें ड्रेजिंग करनी पड़ती है, वरना क्या होगा गाद जम जाएगा। आपने अगर कैनाल्स देखे हो तो इस प्रकार से गाद जम जाता है कैनाल में, तो अगर इनको सही से साफ नहीं करो तो धीरे धीरे ये मिट्टी ऊपर तक आ जाएगी और ये पूरा कैनाल बंद हो जाएगा। तो ये तो आज मॉडर्न समस्या भी है, अभी की भी समस्या है, लेकिन जहाँ डेजर्ट एरिया है वहाँ पर इस तरह की समस्या ज़्यादा आती है। तो ओरिजिनली 4000 साल पहले बनवाया गया ये कैनाल समय समय पर रखरखाव के अभाव में खराब भी हो जाता था, बंद भी हो जाता था। तो ऐसा नहीं है कि ये कंटिन्यूसली 4000 साल तक चलता गया। अगर कंटिन्यू रहता तो फिर आज हमें Suez Canal बनाने की आवश्यकता क्या पड़ती Modern history में। फिर और शासक आए, तो जैसे कि ग्रीक्स जब यहाँ पर रूल करने लगे, टॉलेमी नाम का एक शासक था, दो टॉलेमी आए थे, ठीक है। ये डायनेस्टी कौन सी है बाय द वे, अलेक्जेंडर जब Egypt आया था तो अलेक्जेंडर ने फेरोज को हरा दिया था, तो फेरोज हार गए थे। उसके बाद अलेक्जेंडर अपनी डायनेस्टी यहाँ स्थापित करके गया था, उसका एक जनरल था उसको छोड़ गया था पीछे, अलेक्जेंड्रिया शहर भी बसाया था उसने। और उसी डायनेस्टी में जो ग्रीक्स रूल करने लगे थे उन्होंने यहाँ पर फिर से इस कैनाल को रिपेयर कराया। एक और राजा है, उसने भी रिपेयर कराया था सिक्स सेंचुरी बीसी में, डेरियस नाम का एक राजा है जो पर्शिया का राजा था, ठीक है। Darius was the Persian emperor. आप भारत का एंशिएंट इतिहास पढ़ोगे उसमें भी इसका नाम आता है। तो डेरियस ने भी इसको रिपेयर कराया था सिक्स सेंचुरी में, फिर टॉलमीज ने इसको थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास रिपेयर करवाया। तो कुल मिलाकर आप ये बात समझो कि समय समय पर कोई ना कोई राजा इसको रिपेयर करवाता था। पचास सौ साल, दो सौ साल ये ठीक से चला, लेकिन फिर वापस कैनाल में यही प्रॉब्लम आती थी कि सिल्टिंग, डेजर्ट एरिया है ना, रेगिस्तान है, धूल बहुत उड़ती है, तो मिट्टी आकर जम जाती है, गाद जम जाता है, तो ये प्रॉब्लम आती रहती थी। लेकिन इसके बारे में हमें कई रिटर्न रिकॉर्ड्स मिलते हैं, क्योंकि ग्रीक्स बहुत लिखने के शौकीन थे तो उन्होंने बहुत कुछ रिटर्न History छोड़ी है। तो अगर आप हेरोडोटस को पढ़ोगे तो हेरोडोटस ने भी इसके बारे में बताया है कि फेरोज ने कैनाल बनाया था, उसको टॉलेमीज ने वापस रिपेयर कराया, डेरियस ने भी कराया था। और ये सारे जो मैं कोट्स है, एक किताब है ओशन चर्न, उससे ले रहा हूँ, संजीव सान्याल की किताब है, काफ़ी अच्छी किताब है इंडियन ओशन की History के ऊपर, चाहे तो उसे पढ़ सकते हैं। तो हेरोडोटस ने उस समय बताया था कि इस कैनाल को कई लोगों ने रिपेयर कराया, लेकिन आज भी जब हेरोडोटस की किताब लिख रहा था History की, उस समय उसने कहा था कि अभी भी इसमें कुछ एरिया हमें पैदल चल के क्रॉस करना पड़ता है क्योंकि कैनाल ठीक से वहां पर काम नहीं करता, इस तरह का सिल्टिंग अप वहां पर हो जाता है। फिर रोमन एम्पायर आता है, तो रोमन एम्पायर ने भी इसको रिपेयर करवाया। ट्राजान नाम का उनका एक राजा था, उसने इसको रिपेयर कराया, इसीलिए उसको ट्राजान कैनाल भी कहने लग गए थे, क्योंकि इंडो रोमन ट्रेड काफी बूस्ट कर रहा था फर्स्ट सेंचुरी एडी में। अब हम आ गए हैं फर्स्ट सेंचुरी एडी, यानी आज से 2000 साल पहले। तो उस समय में रोमन एम्पायर भी अपनी चरम पर था और भारत के साथ भी उनका बहुत अच्छा व्यापार चलता था। तो ट्राजान ने ये नाइल Suez Canal को री एक्सकेवेट कराया और उसने मॉडर्न कायरो जो है वहां तक ऑलमोस्ट जहाज पहुंच जाते थे, इस तरह की व्यवस्था उसने करवाई थी। तो इसके कारण भारत और यूरोप के बीच में, रोमन एम्पायर के बीच में ट्रेड काफी अच्छे से चला। लेकिन जब रोमन एम्पायर कमजोर पड़ गया तो कैनाल भी कमजोर पड़ गया, कैनाल की रखरखाव नहीं हुई। और जो बिजेंटीन एम्पायर था, ईस्टर्न रोमन एम्पायर, वो तो अपने अलग ही मामलों में बिजी था, उनके ऊपर बहुत सारे अटैक वटैक हो रहे थे, तो उनको टाइम नहीं था कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करें। फिर अरब्स का इस एरिया पर कब्जा होता है सेवेंथ सेंचुरी में, सेवन सेंचुरी एडी। अब हम आ गए हैं आज से 1300 साल पहले। तो अर्ली अरब्स जो थे उन्होंने इस कैनाल को फिर से चालू किया, लेकिन कुछ समय बाद ही ये कैनाल जानबूझकर बंद कर दिया गया। एक्चुअली वहां पर एक लड़ाई हो गई थी, तो लड़ाई में वो कैनाल इस्तेमाल ना हो जाए, इसीलिए जो लोकल रूलर था उसने वहां पर उस कैनाल को बंद करवा दिया। वो स्कॉर्च्ड अर्थ वाली पॉलिसी थी उस प्रकार की, वो पॉलिसी उसने अपनाई और इसको मिलिट्री रीजंस के लिए बंद करवा दिया गया। इसके बाद अगले ग्यारह सौ सालों तक कैनाल बंद रहता है, क्योंकि फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी में क्या होता है कि पोर्चुगीज ये वाला रास्ता ढूंढ लेते हैं भारत पहुंचने का, कौन सा, केप ऑफ गुड होप वाला, अफ्रीका के नीचे से। तो इसके बाद उन्होंने कहा कि यहाँ क्यों जाएं, यहाँ डाकू वाकू रहते हैं, डेजर्ट विंड बहुत है, कभी भी कैनाल बंद हो रहे हैं, हमें तो रिलायबल रास्ता चाहिए, जहाज से जाएंगे आराम से बैठकर, कौन ऊँट ऊँट की सवारी करेगा, ये हटाओ इस रास्ते को। और फिर ऑटोमन्स का भी यहाँ कब्जा हो गया था, तो इसीलिए पोर्चुगीज इस रूट को बनाकर, मतलब इस रूट पर अपना कंट्रोल जमाकर काफ़ी प्रॉफिट में अच्छा खासा ट्रेड कमा रहे थे। लेकिन आपको अगर मेरे History के लेक्चर्स याद है तो मैंने आपको बताया था कि वेनिस इतना खुश नहीं रहता था इनसे। तो वेनेशियंस ने बीच में इटली के लोगों ने कोशिश करी कि चलो यहाँ कैनाल बनाते हैं। इसी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर आपके लिए बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं। इनमें से कई वीडियोस फ्रीली अवेलेबल हैं स्पेशल क्लासेस के रूप में। उनको आप देखना चाहते हैं तो आपको एक अनलॉक कोड यूज़ करना होगा, Mahipal Test Series या कोई भी फ्री इनिशिएटिव आप अनलॉक करना चाहते हैं, just use the code Mahipal. लेकिन अगर आप एक रेगुलर मैनर में बैचेस के रूप में पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और मेरा भी एक प्लस कोर्स लॉन्च हो चुका है, बैच कोर्स है on landmark judgment of Supreme Court. 16 lectures में मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया के इतिहास में, भारत के इतिहास में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हुए हैं, उनको मैं आपको बिल्कुल लूसिड मैनर में समझाऊंगा। तो जितने भी टफ, अ, लैंडमार्क जजमेंट्स हैं जैसे A K Gopalan, Vishakha versus Union of India, Kesavananda Bharati, इन सबको हम डिस्कस करेंगे। डेली 10 बजे सुबह ये क्लास होती है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं प्लस कोर्स पर। प्लस कोर्स के सब्सक्रिप्शन के लिए आपको ये वाले प्लान्स अवेलेबल हैं, लेकिन do not pay this price. Code use कीजिए Mahipal और 10% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पर भी 10% डिस्काउंट मिलेगा, तो ये प्राइसेस पे नहीं करने। और अगर आप 31 मार्च तक ये सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 4 मंथ्स की अभी एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी। तो 31 जुलाई 2022 तक की आपको वैलिडिटी मिल जाएगी अगर आप मार्च एंड से पहले पहले प्लस सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं। तो इसमें आपको काफ़ी फायदा रहेगा। अगले साल का जो प्रीलिम्स है तब तक आप रिवीजन कर सकते हैं आराम से। तो जो लोग 22 के एग्जाम को साइकिल, एग्जाम साइकिल को टारगेट कर रहे हैं उनके लिए ये बेस्ट ऑप्शन होगा। ऑप्शनल की तैयारी भी आप प्लेटफॉर्म पर कर सकते हैं और ऑप्शनल प्लस जीएस का जो प्लान है उसमें आपकी काफ़ी बचत होगी, तो आप इस प्लान को सब्सक्राइब कीजिए। अगेन ये प्राइसेस भी पे नहीं करनी है, इन पर भी 10% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप कोड यूज़ करेंगे Mahipal. Okay, so just remember to use the code and get a discount. और यहाँ पर ईएमआई ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। दूसरे एग्जाम्स जैसे कि SSC, bank, railway, state PCS, इनकी तैयारी के लिए भी प्लेटफॉर्म पर कोर्सेज अवेलेबल हैं एंड आफ्टर डिस्काउंट ये प्राइस इनका रहेगा। अब फिफ्टींथ सेंचुरी में वेनिस के मर्चेंट्स ने प्लान बनाया था कि क्यों ना हम वो पुराना रास्ता फिर से ओपन कर दें, पोर्चुगीज ने जो मोनोपोली बना ली है केप ऑफ गुड होप वाले रास्ते पर, उसको हम खत्म कर देंगे, लेकिन वो प्लान उनका प्लान ही रह गया। सेवनटीन एटीन सेंचुरी में फ्रांस में भी, अ, सीरियस डिस्कशन हुआ इसके बारे में कि क्यों ना वो कैनाल हम फिर से बना दें ताकि डच कंपनी और ईस्ट इंडिया कंपनी जो इंग्लैंड वाली है उसको हम व्यापार में बीट कर सकें, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी का भी एक छत्र राज था इंडियन ओशन का जो ट्रेड है, मतलब एक छत्र नहीं था, फ्रांस का भी था, बट फ्रांस इतना पावरफुल नहीं था, कोशिश कर रहे थे बट सक्सेसफुल हो नहीं पाए। कर्नाटिक वॉर्स याद है ना। 1798 में क्या होता है कि नेपोलियन आता है Egypt. नेपोलियन की मंशा थी कि वो एशिया तक जाएगा और ईस्ट इंडिया कंपनी की जो कॉलोनीज है उनको हराकर और वहां पर फ्रांस का एम्पायर अच्छे से स्थापित कर देगा। नेपोलियन तब क्या था, एक सीनियर आर्मी ऑफिसर था, तब ये फ्रांस का राजा नहीं बना था या फ्रांस का लीडर नहीं बना था। उस समय ही was just a army, senior army officer. तो यहाँ पर उसने कुछ लड़ाइयाँ जीती पहले, तो बाद में हार गया था, लेकिन जब कुछ साल यहाँ था वो, उस समय उसने इस आज के Suez Canal वाले एरिया में सर्वे कराया। तो पहला मॉडर्न सर्वे नेपोलियन ने खुद करवाया था, पर्सनली उसने जाके चेक भी किया था पुराना कैनाल जो था फेरोज वाला, लेकिन उसके सर्वेयर्स ने बताया कि ये कैनाल बन नहीं सकता, दोनों रेड सी और मेडिटेरेनियन सी के लेवल में फर्क है, है ना। तो लेवल में फर्क होगा तो क्या होगा, कैनाल बनाओगे तो एक तरफ से नदी बह जाएगी दूसरी तरफ, तो इसीलिए उन्होंने ये प्लान अबैंडन कर दिया। और वैसे भी नेपोलियन को फिर से फ्रांस बुला लिया गया था क्योंकि फ्रांस में अपनी अलग प्रॉब्लम्स चल रही थी। तो कुल मिलाकर ये प्लान कैंसिल हो गया। लेकिन फ्रांस के लोग बहुत इंटरेस्टेड थे, उनको ये था कि हम यहाँ से Egypt के माध्यम से ईस्ट इंडिया कंपनी को कट ऑफ कर देंगे, ये इनका प्लान था। अच्छा, जब ये फ्रेंच यहाँ अटैक करने आए थे तो यहाँ पर शासन किसका था? तो देखो Egypt जो है वो ऑटोमन शासन के अंदर, अंडर में था। मिडिवल टाइम पीरियड में ऑटोमन एम्पायर बहुत बड़ा हो गया था और उसमें जो दूर दराज के प्रोविंस है जैसे कि Egypt, अब ये क्या है कि कई बार ऑटोनॉमस हो जाते थे। तो यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ था कि इन फ्रेंच, अ, आर्मी से लड़ने के लिए जिनको भेजा गया उन्होंने खुद को अपने आप को यहाँ आकर इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया। पहले तो फ्रेंच को हराया और उसके बाद ये जो खिदीव डायनेस्टी है ये शुरू हो जाती है। खिदीव क्या होता है, एक फारसी शब्द है, बेसिकली ग्रैंड वजीर या प्राइम मिनिस्टर के बराबर पोजीशन होती है। तो Egypt में जिस आर्मी जनरल को भेजा गया था मोहम्मद अली पाशा, मेहमद अली पाशा इनका नाम था, तो मेहमद अली पाशा ने अपने आप को आके यहाँ पर खिदीव घोषित कर दिया कि मैं यहाँ का डी फैक्टो इंडिपेंडेंट रूलर हूँ। तो ऑटोमन्स ने पहले तो कुछ साल बोला कि नहीं ठीक है, हम तुम, तुम हमारे अंडर हो, लेकिन उनको भी पता था कि हम मेहमद अली पाशा को हटा नहीं सकते हैं। तो 20-40 साल बाद इन्होंने मेहमद अली को ऑफिशियली खिदीव घोषित कर दिया, यानी कि रिकग्नाइज कर दिया। बिल्कुल वही वाला हाल है जैसा यहाँ पे भारत में हुआ था, मुगल शासन, हैदराबाद, बंगाल, वो वाला सेम कंडीशन है, ठीक है। अब ये जो मेहमद अली पाशा ने डायनेस्टी शुरू करी थी, इनको सबको खिदीव्स कहते हैं, और ये 150 साल डायनेस्टी चली। इन्होंने 1805 में इसको स्थापित किया था और 1954 में जब Egypt में, मॉडर्न डे Egypt में जब कू होता है, मिलिट्री कू, तब तक ये डायनेस्टी चलती रही। अब मेहमद अली के समय तो शासन बहुत बढ़िया था, ये लगभग 50 साल तक रूल करते हैं, 1849 में जाकर इनकी डेथ हुई थी। लेकिन क्या है कि मेहमद अली के बच्चे बहुत थे, 93 बच्चे थे इनके, और 93 में से कोई भी ढंग का नहीं था, सबके सब बिल्कुल बस ऐशो आराम की जिंदगी के एकदम वो हो गए थे। तो किसी में मेहमद अली वाली बात नहीं थी और इनके सक्सेसर्स इतने कमजोर थे कि सारा इंग्लैंड और सारा फ्रांस ताक में बैठा था कि कब मेहमद अली की डेथ होती है और कब जाकर हम Egypt को अपने शिकंजे में कस लेते हैं। तो इन्होंने क्या करा कि बेसिकली पैसा देना शुरू किया। इनका खर्चा बहुत बढ़ गया था, जो ये डायनेस्टी थी, राजा थे, इनका खर्चा वगैरह बहुत ज़्यादा था, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं उनको लोन दिए जाते थे, उनकी हेल्प करी जाती थी, और इसमें फ्रांस बहुत आगे था। और जब वो लोन की वसूली नहीं होती थी तो फिर ये अपने जहाज़ भेजते थे, तो कैसे भी करके इनसे पैसा वसूल लिया जाता था। तो ये जो फॉरेन गवर्नमेंट्स हैं ये मेहमद अली की डेथ के बाद से Egypt में लगातार इंटरवीन करना चाह रही थी। ऐसे में फर्डिनेंड डी लेसेप्स नाम का एक फ्रेंच डिप्लोमेट था, उसने वहां पर बहुत अच्छे कॉन्टैक्ट्स बनाए। जो डी लेसेप्स है ये 1830 के दशक में Egypt में पोस्टेड था, फ्रांस की तरफ से एक एनवॉय था ये, ठीक है, डिप्लोमेट था इसका, ही came from a diplomatic family. तो ये कोई इंजीनियर नहीं था, इसी ने बनवाई है Suez Canal, लेकिन ही was not an engineer, he was a diplomat. तो ये Egypt में पोस्टेड था ना जब 1830 के दशक में, तो इसकी मेहमत अली पाशा के बेटे से अच्छी दोस्ती, दोस्ती हो गई थी। बेटे का नाम क्या था? सईद पाशा, वही जिसके पीछे वो पोर्ट सईद का नाम है आज। तो सईद पाशा जो है वो थे बड़े मोटे, और सईद पाशा को उनके पिताजी घर में खाना नहीं देते थे ढंग का। तो जब सईद पाशा को बोला जाता था कि तुम क्रैश डाइटिंग करो, तो सईद पाशा चुपके चुपके डी लेसेप्स के घर जाकर खाना खाते थे, और इसीलिए उनको डी लेसेप्स बहुत पसंद था। ये कहानी प्रचलन में है, एग्जाम में आंसर्स में मत लिख कर आना, इतना सा लिख देना कि उनकी दोस्ती हुआ करती थी। तो फर्डिनेंड डी लेसेप्स ने 1830 के दशक में भी कोशिश करी थी कि भाई कैनाल बनवा दो, लेकिन मेहमत अली ने तब मना कर दिया था। लेकिन जैसे ही मेहमत अली की डेथ होती है, बीच में एक दो दूसरे राजा बनते हैं, और अल्टीमेटली वो 1854 में कौन पावर में आता है? डी लेसेप्स का दोस्त सईद पाशा। तो डी लेसेप्स जो रिटायर होकर फ्रांस जा चुका था, फिर से आता है Egypt. ये रिटायर होकर चला गया था 5-10 साल पहले। ये Egypt आके अपने दोस्त से बोलता है कि अरे तुम तो मतलब जवानी के यार हो, परमिशन दे दो, कैनाल बनाना है मुझे। तो इस बार सईद पाशा ने परमिशन दे दी। तो फाइनली इसने प्रॉपर सर्वेज करवाए मॉडर्न टेक्नोलॉजी इसके साथ, और इसके सर्वे में ये पता चला कि वो जो गैप का डर था ना कि मेडिटेरेनियन और रेड सी अलग-अलग लेवल पर है, ऐसा कुछ भी नहीं है, आराम से बन सकता है कैनाल, सिर्फ हमें डेजर्ट में ये कैनाल बनाने की आवश्यकता है, ठीक है। तो ये जो इसकी टीम थी काफ़ी अच्छी थी, इसने ढंग के इंजीनियर्स हायर किए थे, मॉडर्न टेक्नोलॉजी इसने यूज़ करी थी, और 1856 में इसने ऑफिशियली कंपनी बनाई, Suez Canal कंपनी। और इसने डील ये कर ली सईद पाशा से कि देखो कैनाल बनने के बाद 100 साल तक हमारा, 99 इयर्स तक हमारा, उसके बाद तुम ले लेना, Egypt का हो जाएगा, लेकिन 99 इयर्स तक हमारा यानी फ्रेंच का रहेगा, इस कंपनी का रहेगा, to be precise, not even French government, Suez Canal company का रहेगा, जो कि एक फ्रेंच ओन्ड कंपनी है। लेकिन इसके पास पैसे नहीं थे, प्रॉब्लम ये थी फर्डिनेंड डी लेसेप्स के पास। तो इसने क्या करा कि इंग्लैंड के सारे बैंकर्स को जाके बोला कि पैसा दे दो, कैनाल बनाना है। अब इंग्लैंड पूरी तरह से इसके खिलाफ था, वो नहीं चाहते थे कि Egypt के थ्रू कैनाल बने, क्योंकि उनको पता था कैनाल बना तो फ्रेंच बनाएंगे, फ्रेंच हमको जाने नहीं देंगे, और हमारा इंडिया के साथ जो इतना अच्छा चल रहा है, कॉलोनी बन रही है, मतलब बस अब समझ लो ना कि वो डलहौजी गया ही है अभी तो, तो वो बोल रहे हैं ये सब हमारा किए कराए पर पानी फिर जाएगा अगर फ्रेंच वहाँ पर पावरफुल हो जाते हैं, तो इसीलिए हम इस कैनाल को बिल्कुल नहीं बनने देंगे। तो इंग्लैंड क्या पूरे यूरोप के सारे बैंक्स ने इसको मना कर दिया इंग्लिश के कहने पर कि कोई भी लेसेप्स को पैसे नहीं देगा, Suez Canal कंपनी को फाइनेंस नहीं करेगा। लेकिन डी लेसेप्स ने हार नहीं मानी और इसने क्या किया, फ्रांस में आम लोगों से अपील करी कि एक बहुत महान काम करने जा रहा हूं मैं और इसमें मुझे आपका सहयोग चाहिए, आप लोग सब शेयर खरीद लो, छोटे-छोटे शेयर खरीद लो, थोड़े-थोड़े खरीद लो। तो इसकी कंपनी के शेयर खरीदे कैसे लोगों ने, वेटर है, कोई ड्राइवर है, ऐसे लोगों ने इसके शेयर खरीदे और इसको पैसा मिल गया, ही रेज सम मनी। लेकिन अभी भी इसको आधे ही पैसे मिले थे, बाकी के पैसे के लिए ये गया Egypt के रूलर के पास और उन्होंने भी खरीद लिए, पैसा था नहीं फिर भी खरीद लिए, लोन लेके खरीदा, पता है आपको, फ्रांस के बैंक से जाकर लोन लिया और फिर Suez Canal कंपनी में इन्वेस्ट किया। और एक और बात, इनकी ये भी डील हुई थी कि जितने भी वर्कर्स हैं वो Egypt के राजा के द्वारा, खिदीव के द्वारा प्रोवाइड किए जाएंगे। तो खिदीव ने फोर्स्ड स्लेव लेबर भी यहाँ पर प्रोवाइड कराया था। दस साल तक यहाँ पर काम स्लेव लेबर से चलता रहा था। अट्ठारह सौ पैंसठ में बहुत हल्ला हुआ इसको लेकर कि भाई दुनिया में तो स्लेवरी अबॉलिश हो रही है और वहाँ पे हम फ्रेंच लोग अपने प्रोजेक्ट के लिए स्लेव्स को कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो फिर अल्टीमेटली वो स्लेव लेबर को वहाँ से हटाया गया। लेकिन डी लेसेप्स का सपना था कि ये जो कैनाल बनेगा ये केवल फ्रेंच लोग नहीं होंगे, तो उसने अपनी कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में चौदह देशों के लोगों को शामिल किया था। उसका सपना ये नहीं था कि केवल हम फ्रेंच लोग रहेंगे। तो फाइनली कई साल की मेहनत के बाद फाइनली खुदाई का काम शुरू होता है 1859 में और इसको बनने में लग गए 10 साल। इनिशियल प्लान ये था कि एक छोटा सा कैनाल पहले बनाएंगे। आप देख ही सकते हो इसकी साइज़ कितनी छोटी है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। प्लान यही था कि छोटा कैनाल जिसमें छोटी बोट्स जा सकें, धीरे धीरे उसको एक्सपांड किया जाएगा। और क्या होता है ना कि देखो, हाथ से मिट्टी खोदने में या फिर इक्विपमेंट से मिट्टी निकालने में ज़्यादा समय लगता है। एक बार अगर पानी आ जाता है तो फिर क्या होता है, मिट्टी आसानी से ड्रेज करी जा सकती है। लेकिन शुरुआत में इनके पास कोई ड्रेजिंग इक्विपमेंट नहीं था, कोई मॉडर्न टेक्नोलॉजी नहीं थी। पाँच छः साल तो काम इन स्लेव लेबर ने लिटरली अपने हाथों से मिट्टी निकाल निकाल के काम किया है। 1865 में जाकर जब हल्ला मचने लगा कि बहुत ज़्यादा स्लेव लेबर इस्तेमाल हो रही है, तब इन्होंने यूरोप से मॉडर्न मशीनरी मंगवाई। और इस मशीनरी में क्या था, स्टीम इंजन पावर ड्रेजर्स थे। ये ड्रेजर क्या करते थे, जो बीच में पहले छोटा कैनाल बन गया था ना, उसके अंदर से ये मिट्टी ड्रेज करके साइड में निकाल देते थे। तो ये मॉडर्न इक्विपमेंट है, बाद में लाया गया 1865 में। उसके पहले तो ये मजदूरी काम कर रहे थे। और एक एस्टिमेट के अनुसार तीन से दस हज़ार के बीच में मौतें बताई जाती है इस कैनाल को बनाते समय। थ्री टू टेन थाउजेंड लोगों की डेथ हुई। हालांकि जमाल अब्दर अब्दुल नासिर ने बाद में एक बार कहा था कि एक लाख बीस हज़ार लोगों की डेथ हुई है, लेकिन हिस्टोरियंस बोलते हैं कि मोस्टली ये नंबर तीन से दस हज़ार के बीच में होगा, इससे ज़्यादा नहीं था। और वो भी इसलिए था क्योंकि कॉलेरा बहुत फैला हुआ था। तो अप्रैल 1859 में कंस्ट्रक्शन होता है और कॉलेरा एपिडेमिक के कारण काम स्लो भी पड़ा कई बार। 17 नवंबर 1869 को जाकर Suez Canal फाइनली नेविगेशन के लिए ओपन होता है। अच्छा, इस कैनाल के जो लैंडमार्क्स हैं वो एक बार आप थोड़े से देख लो। यूपीपीसीएस में प्रीलिम्स में एक बार पूछ लिया गया था कि लेक्स को अरेंज कीजिए Suez Canal में नॉर्थ टू साउथ। तो ये वाला जो मैप है इसको मैं थोड़ा सा एक्सपांड करके अगली स्लाइड में आपको बता रहा हूँ। तो देखिए, उत्तरी सिरे पर मेडिटेरेनियन सी की तरफ सबसे पहले आता है पोर्ट सईद, उसके बाद आता है पोर्ट फवाद। ये दो इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं या पोर्ट्स हैं। उसके बाद अगला लैंडमार्क जो हमारे काम का है दैट इज लेक तिमसाह। तो ये पहला artificial I am sorry natural lake है, लेक तिमसा, और इसके पास में स्थित है इस्माइलिया। इस्माइलिया सिटी जो है ये कैपिटल था Suez कंपनी का, हेडक्वार्टर पहले यहाँ पे था, नॉट कैपिटल, हेडक्वार्टर यहाँ पर था। ओके, फिर आता है ग्रेट बिटर लेक, फिर आता है लिटिल बिटर लेक। तो lake Timsah, great bitter lake, फिर लिटिल बिटर लेक, और फाइनली आता है पोर्ट Suez, और उसके बाद आ जाता है गल्फ ऑफ Suez. तो ये जो लेक्स का सीक्वेंस है ना, ये एक बार यूपीपीसीएस के प्रीलिम्स में पूछ लिया था 2018 या 19 कोई पेपर था, बताना कमेंट में कौन सा था, यूपी वालों को याद होगा। फाइनली जब इस कैनाल का उद्घाटन होता है 1869 में, उस समय तक कंपनी यानी Suez Canal कंपनी, ना तो उसके पास पैसा था ना Egypt के राजा के पास पैसा था, लेकिन अब इतना बड़ा प्रोजेक्ट किया है तो थोड़ा दिखावा तो करना पड़ेगा। छः हफ्तों तक इन्होंने इसकी ओपनिंग सेरेमनी रखी थी, छः हफ्ते। फ्रांस की राजकुमारी, नॉर्वे का राजा, इंग्लैंड से कोई सीनियर काउंट, वाई काउंट, उन सबको बुलाया गया। मतलब बहुत बड़े बड़े लोगों को बुलाया, यूरोपियन रॉयल्टी को, ये दिखावा करने के लिए कि देखो Egypt ने कितनी तरक्की करी है। और इसके लिए उनके पास पैसा नहीं था, तो Egypt के जो रॉयल फैमिली थी उनके पास पैसा नहीं था ये सब फंक्शन करने के लिए, तो उन्होंने फ्रांस के एक बैंक से लोन लिया just to celebrate the opening ceremony for six weeks. तो ये पेंटिंग उसी के समय, उसी समय की है। ये सारे राजा महाराजा के रॉयल जो शिप्स हैं ये निकल रहे हैं पहली बार कैनाल के थ्रू, तो और लोग बैठकर, आम जनता बैठकर यहाँ पर नज़ारा देख रही है। तो ये उस समय का एक सीन है। कैनाल की शुरुआत के तुरंत बाद ही जहाज़ इसी रूट को प्रेफर करने लगे। ऑब्वियसली साउथ अफ्रीका होकर कौन जाएगा इतना लंबा। तो कुछ ही सालों के अंदर अंदर ब्रिटिश जो इस कैनाल के बनने के बिल्कुल अगेंस्ट थे, उनको लगने लगा कि यार ये तो बहुत शानदार रूट है, इससे तो हमारी लाइफलाइन है ये तो इंडिया के लिए। पहले कहाँ चार छः महीने लगते थे, अब तो हम डेढ़ महीने में पहुंच सकते हैं भारत जहाज़ के थ्रू। तो ब्रिटिश जो हैं उसमें इतना इंटरेस्टेड हो गए कि अब वो मौका देखने लगे कि कैसे इसके अंदर हम घुसें। पहले तो लोन नहीं दे रहे थे डी लेसेप्स को, और अब उसकी कंपनी के अंदर वो ढूंढने लगे कि यार कोई तो इसका स्टेक बेच दे और हम खरीद लें। तो इनको ये मौका जल्दी मिल गया, छः साल के अंदर अंदर ही। जो खिदीव इस्माइल पाशा थे, नए पाशा आ चुके हैं। खिदीव इस्माइल पाशा के खर्चे बहुत थे और आमदनी कुछ थी नहीं, तो खिदीव पाशा की सरकार आ गई थी फाइनेंशियल ट्रबल में। तो इन्होंने ब्रिटेन की तरफ हाथ बढ़ाया कि कुछ मदद कर दो, लोन वोन दे दो। तो British prime minister Benjamin Disraeli ने तुरंत खिदीव पाशा को कहा कि आपको पैसे दे देंगे, कितने मिलियन डॉलर थे मैं भूल गया हूं, लेकिन ट्वेंटी मिलियन डॉलर था, ठीक है याद आ गया। बीस मिलियन डॉलर में जो Egypt के खदीव का 42% स्टेक था वो सारा का सारा चला गया इंग्लैंड के पास। और ये डील इतनी अच्छी थी, मैं आपको इसका, मैं आपको कैसे स्केल समझाऊं, देखो उस समय के 20 मिलियन डॉलर आज के समय के लगभग हो जाएंगे 500 मिलियन डॉलर के आसपास, ठीक है, हाफ अ बिलियन डॉलर। अब आप एग्जाम्पल समझो कि आज की तारीख में एक बिलियन डॉलर के लोन तो ऐसे ही बांटता फिरता है भारत। हमारे प्रधानमंत्री जहां जाते हैं हम एक बिलियन का लोन तो ऐसे हल्के हाथ दे के आते हैं आजकल। तो वन बिलियन डॉलर तो हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, तो ब्रिटेन के लिए आज क्या बड़ी बात होगी, जस्ट इमेजिन। और ब्रिटेन, आज का ब्रिटेन तो बहुत कमजोर है, उस समय का ब्रिटेन तो बहुत पावरफुल था। तो उन्होंने केवल 500 मिलियन डॉलर के अंदर आज के टर्म्स में Suez Canal पर कंट्रोल कर लिया, 44%। पूरा कंट्रोल नहीं आया है, अभी 44% है। मेजॉरिटी स्टेक अभी भी जो फ्रेंच कंपनी है फ्रांस के लोगों का था, उनका स्टेक था। लेकिन ये बहुत बड़ी जीत थी, मतलब ये मास्टर स्ट्रोक था, रियल मास्टर स्ट्रोक जिसको कहते हैं ना, आजकल के मास्टर स्ट्रोक नहीं, असली मास्टर स्ट्रोक ये वाला था कि जिस कैनाल का आप विरोध कर रहे थे 10 साल पहले तक, उसमें आपका 44%, 42% स्टेक आ जाता है एक दिन के अंदर अंदर। तो इस फैसले से Egypt का अपने ही धरती पर बने कैनाल से सारा कंट्रोल चला गया और अगले 80 सालों तक Egypt का इस पर कोई कंट्रोल नहीं रहता है। इस कैनाल को कंट्रोल फ्रेंच कंपनी करती थी, इसका ना तो इनके पास ओनरशिप थी, मतलब उनकी धरती पर बना हुआ है लेकिन उनके पास कोई अधिकार नहीं था, जबकि सारा लेबर Egypt के लोगों का लगा था और पैसा भी आधा Egypt के राजा का लगा था। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपना स्टेक बेच दिया। 1876 में क्या होता है कि फ्रांस और ब्रिटेन जो हैं ये दोनों मिलकर तय करते हैं, अब दोनों के बीच में थोड़ी दोस्ती होने शुरू हो गई थी। ये कहते हैं कि चलो Egypt के फाइनेंसेस बहुत खराब है, इसको हम टेक ओवर कर लेते हैं। जब इन दोनों देशों ने Egypt का वित्तीय प्रबंधन अपने हाथ में ले लिया तो उसके बाद दुनिया के दूसरे देश थोड़े से चौकन्ना हो गए, स्पेशली जर्मनी। उन्होंने कहा कि देखो, डी लेसेप्स ने प्रॉमिस किया था कि कैनाल सबके लिए ओपन रहेगा, इंटरनेशनली चाहे युद्ध हो कोई भी स्थिति हो, कैनाल के थ्रू सबके जहाज निकलेंगे। अब ये फ्रांस और ब्रिटेन है ना, थोड़ा ज़्यादा कर रहे हैं, इनके हाथ में सारी कंट्रोल आ गई है, Egypt के पूरे फाइनेंसेस ये कंट्रोल कर रहे हैं, तो हमें एक इंटरनेशनल ट्रीटी कर लेनी चाहिए। तो 1888 में दुनिया के ज़्यादातर बड़े देशों ने बैठकर एक कॉन्फ्रेंस करी, कॉन्स्टेंटिनोपल में एक कन्वेंशन साइन किया और इसके तहत ये डिसाइड किया गया कि Suez Canal के थ्रू किसी भी जहाज़ को, किसी भी देश के जहाज़ को आने जाने से नहीं रोका जाएगा, चाहे युद्ध हो चाहे शांति हो, सारे जहाज़ हर देश के यहाँ से निकल सकते हैं और कैनाल के आसपास कोई कभी लड़ाई नहीं करेगा। मान लो कल को लड़ाई छिड़ भी जाती है तो ऐसा नहीं कि कैनाल के ऊपर अटैक कर दिया, कैनाल डिस्ट्रॉय कर दिया। लेकिन ब्रिटेन इतना होशियार था, इसने 1904 तक इस डील को साइन नहीं किया। अच्छा, इस बीच एक और बड़ा डेवलपमेंट होता है। अच्छा, इस बीच एक और इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होता है, 1882 में ब्रिटेन Egypt को ऑक्यूपाई कर लेता है और खदीव को अपने अधीन कर लेता है। बहाना क्या बनाया, एक लोकल विद्रोह हुआ था जिसमें मदद के लिए खदीव ने इंग्लैंड को बुलाया और इंग्लैंड ने अपनी आर्मी नेवी भेज दी और नेवी भेजकर बाद में क्या बोला खदीव को कि अब देखो तुम हमारे अंडर हो, you are under our suzerainty, अब हम जो कहेंगे वैसा तुम करोगे, तुम्हारी इंडिपेंडेंस खत्म हो गई, तुमसे छोटे मोटे विद्रोह तो संभलते नहीं है, जब हमें ही आकर बुलाना है तो हम ऐसे ही बैठ जाते हैं। तो इस तरह से Egypt में जाकर भी ब्रिटिश बैठ गए और वर्ल्ड वॉर वन के बाद तक इन्होंने Egypt को इंडिपेंडेंस नहीं दी। ठीक है, कहने को अभी भी खदीव ऑटोमन एम्पायर के अधीन है, लेकिन कंट्रोल वहां पर किसका है, ब्रिटेन का। ऑटोमन एम्पायर जब वर्ल्ड वॉर वन के बाद खत्म होता है तो नॉमिनल इंडिपेंडेंस इनको 1922 में दे दी गई, लेकिन वो भी कोई इंडिपेंडेंस नहीं थी, केवल नाम की थी, एक्चुअली में कोई इंडिपेंडेंस नहीं थी। 1936 में जाकर इनको थोड़ी बहुत इंडिपेंडेंस दी गई। Egypt और इंग्लैंड के बीच में एक संधि साइन होती है कि हम आपको इंडिपेंडेंस दे देंगे, लेकिन उसमें भी 1936 में भी Suez Canal इन्होंने Egypt को नहीं सौंपा। उसमें डील में लिखा गया था कि ब्रिटेन की आर्मी Suez Canal के किनारे बैठी रहेगी, सारा कंट्रोल हमारे हाथ में रहेगा। और इंग्लैंड ने क्या चालाकी करी, जब भी लड़ाई होती थी तो वो अपने विद्रोहियों के जहाज़ों को यहाँ से पास नहीं करने देते थे। जैसे 1898 में जब स्पेनिश अमेरिकन वॉर हो रहा था तो अमेरिका के कहने पर इन्होंने स्पेनिश जहाज़ों को यहाँ से क्रॉस नहीं करने दिया। 1904 में रशिया की नेवी को इन्होंने क्रॉस नहीं किया रूसो जापानीज वॉर में, which was one of the main causes कि ये हार गए। 1935-36 में इटली के शिप्स को इन्होंने जाने नहीं दिया इथियोपिया वाले रास्ते पर। तो ये जब भी इनका मन करता था इसको रोक लेते थे।
थियोरेटिकली वर्ल्ड वॉर वन और टू में भी कैनाल सबके लिए ओपन था, लेकिन एक्चुअली में ओपन नहीं था। जर्मन जहाज़ों को यहाँ से नहीं जाने दिया जाता था, केवल जो एलाइज हैं उनके जहाज़ों को पास करने की अनुमति थी। और ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न था कि वर्ल्ड वॉर टू में अल्टीमेटली इंग्लैंड और अमेरिका के जो एलाइज थे वो जीत गए, ठीक है, क्योंकि वर्ल्ड वॉर पूरे दुनिया में चल रहा था, एशिया, साउथ ईस्ट थिएटर सब जगह लड़ाई हो रही थी, लेकिन जर्मनी के जहाज़ वहाँ पर पहुँच ही नहीं पाते थे टाइम पर, क्योंकि उनको Suez Canal क्रॉस करने नहीं दिया जाता था। वर्ल्ड वॉर टू खत्म होने के बाद जब दुनिया भर में राष्ट्रवाद की एक लहर दौड़ पड़ी थी, कई देशों को आज़ादी मिल रही थी, उस समय Egypt के राजा को भी फाइनली समझ में आता है कि भाई साहब कैनाल हमारा, हमारी धरती पर हमारा कोई लेना देना नहीं है इसमें। तो वो इंग्लैंड को कहते हैं कि देखो कैनाल में हमें थोड़ा स्टेक चाहिए। इंग्लैंड मान जाता है क्योंकि इंग्लैंड थोड़ा कमज़ोर भी हो चुका है, तो वो कहते हैं कि ठीक है सेवन परसेंट प्रॉफिट जो भी आएगा कैनाल से वो Egypt रख लेगा और आपको हम बोर्ड मेंबर बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में फाइनली शामिल हो जाओगे और जितने भी नए जॉब्स होंगे उनमें नाइन्टी परसेंट रिजर्वेशन कर देंगे, Egypt के लोगों को नई नौकरियां दी जाएगी। जो Suez Canal कंपनी है जो संभालती है कैनाल को, उसमें नाइन्टी परसेंट जॉब्स इजिप्शियंस को दिए जाएंगे और कंपनी थोड़ा सोशल मतलब सी एस आर एक्टिविटी भी करेगी, हॉस्पिटल स्कूल ये सब बना देंगे, तो टेंशन मत लो, कंपनी अभी भी कैनाल हम संभालेंगे लेकिन तुम्हें थोड़ा बहुत कुछ दे देंगे, ठीक है, कुछ पैसे तुम्हारे। लेकिन इसी समय Egypt को एक और बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। Egypt का कहना था कि देखो ये नया देश जो बना है हमारे पड़ोस में इसराइल, इससे हमारी अच्छी नहीं बनती, सारे अरब कंट्रीज इसके खिलाफ हैं, हम भी इसके खिलाफ हैं, इसराइल के जहाज़ Suez Canal का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इंग्लैंड ने कहा कि भाई साहब डील ये हुई थी कि दुनिया के सारे जहाज़ यहाँ से क्रॉस करेंगे, हम किसी को नहीं रोक सकते। इस बात पे Egypt नाराज़ हो गया कि देखो वर्ल्ड वॉर टू, टू में तुमने भी किसी को जाने नहीं दिया था जर्मनी के जहाज़ों को, तो हमें बेवकूफ़ मत बनाओ, अभी हम ये चाहते हैं कि यहाँ से इसराइल के जहाज़ ना जाएं। तो यहाँ से थोड़ा उनके बीच में टेंशन बढ़ता गया, गुस्सा बढ़ता गया। और क्या हो रहा था कि 1952 में एक मिलिट्री कू हो जाता है। तो जो वहाँ पर राजा की सरकार थी, राजा से लोग खुश नहीं थे, बेसिकली मिलिट्री खुश नहीं थी, तो सीनियर मिलिट्री ऑफिसर्स मिलकर सत्ता में परिवर्तन ला देते हैं। तो ये मिलिट्री कू जो है इसमें जमाल अब्दुल नासिर पावर में आते हैं। 52 में पावर में नहीं आए थे, एक दूसरे मिलिट्री ऑफिसर थे, तो एक दो साल में लेकिन नासिर पावर में आ गए थे। लेकिन कू के पीछे बहुत बड़ा रोल नासिर का था। और नासिर की एज बहुत कम थी, was very young, he was just 35 years of age at that time. तो एक यंग और डायनामिक लीडर नासिर के हाथ में जब सत्ता आती है तो उन्होंने बहुत बड़े बड़े वादे किए जनता से। Egypt में उस समय गरीबी काफ़ी थी, आबादी बढ़ गई थी अचानक से ट्वेंटी सेंचुरी में, तो प्रेशर बहुत था एग्रीकल्चरल ज़मीन पर, इतनी उपज नहीं थी। तो नासिर ने सोचा कि हम क्या कर सकते हैं, तो इनके दो तीन डेवलपमेंट के एजेंडा थे। First of all he was socialist, इनकी थोड़ी सी सोच सोशलिज्म की तरफ ज़्यादा थी। तो नासिर ने कहा कि एक डैम बनाएंगे नाइल नदी पे, बहुत बड़ा, उसका नाम रखेंगे आसवान हाई डैम। मतलब नाम ही ये था कि आसवान हाई, इतना ऊंचा डैम है। एंड जब ये बना था तब ये दुनिया के सबसे बड़े डैम्स में से एक था। तो आसवान डैम जो है ये दक्षिणी Egypt में बना हुआ है, आज भी आसवान शहर के पास में। और आसवान डैम के कारण इतना पानी रुक जाता है नाइल में कि उसके कारण Egypt का जो इरी-, इरिगेशन वाला एरिया है ना वो जस्ट डबल हो गया है आज। तो उस समय ये बना नहीं था, इन्होंने आते ही ये कहा था कि ये डैम बनाएंगे, लेकिन इतना पैसा नहीं था Egypt के पास कि ये डैम बनाया जाए, ना ही उनके पास टेक्निकल एक्सपर्टीज थी। तो, अ, नासिर ने क्या करा, इंग्लैंड, फ्रांस, वर्ल्ड बैंक सबसे मदद मांगी।
इनिशियली अमेरिका ने वर्ल्ड बैंक ने हाँ बोल दिया था कि हाँ ठीक है, हेल्प कर देंगे, डैम बनवा देंगे, काम शुरू भी हो गया था। लेकिन क्या होता है कि धीरे धीरे अमेरिका को ये लगने लगता है कि नासिर जो है ये थोड़े से सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट विचारधारा वाले, वाले व्यक्ति हैं और ये यूएसएसआर से ज़्यादा दोस्ती कर रहे हैं, और उस समय चल रहा था कोल्ड वॉर, तो ये अमेरिका को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं था कि कोई भी हमारा साथी यूएसएसआर के साथ दोस्ती दोस्ती का हाथ बढ़ाए। और हुआ क्या था कि नासिर ने चेकोस्लोवाकिया से हथियार खरीद लिए थे, टैंक और एयरक्राफ्ट्स खरीदे गए थे चेकोस्लोवाकिया से। चेकोस्लोवाकिया उस समय आयरन कर्टन के पीछे था, यूएसएसआर के स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में आता था। तो जब चेकोस्लोवाकिया से वो हथियारों की डील करी, उससे अमेरिका नाराज हो गया और अमेरिका ने क्या करा, असवान डैम से अपनी फाइनेंसिंग पीछे खींच ली, मना कर दिया उन्होंने, वर्ल्ड बैंक को भी मना करवा दिया कि प्रोजेक्ट से हाथ खींच लो। तो असवान डैम जो बनना शुरू ही हुआ था, अचानक से उसका फाइनेंस चला गया सारा। इस बात से नासिर बहुत नाराज हो गए। नासिर ने जाकर इंग्लैंड, फ्रांस सबसे बात करी, किसी ने भी नासिर की मदद नहीं करी। तो नासिर को गुस्सा आया। नासिर ने 1956 में क्या करा, Suez Canal पर कब्जा कर लिया, Suez Canal को नेशनलाइज कर दिया। नासिर को ये लगा कि ये जो Suez Canal है इससे इतना टोल आता है और इसका जो कंट्रोल है वो इतना क्रिटिकल है कि मैं इसको अपने हाथ में ले लूंगा तो एक तो पाँच साल के अंदर अंदर हमारे पास पैसा आ जाएगा असवान हाई डैम को फाइनेंस करने के लिए, तो हमें दुनिया में किसी के सामने मदद मांगने की आवश्यकता नहीं है। और दूसरा, ये कैनाल वैसे भी पंद्रह साल बाद हमारे को मिलनी है, तो थोड़ा दस बारह साल पहले ले लेते हैं। तो इस तरह की सोच के साथ अचानक एक दिन नासिर ने रेडियो पर घोषणा करी कि Egypt के लोगों, आज से Suez Canal हमारा, इट हैज़ बीन नेशनलाइज्ड। इन्होंने क्या करा, अपनी आर्मी भेजी और Suez Canal का जो कंपनी का जो ऑफिस था वहाँ पे जाकर लिसेप्स के स्टैचू वैचू हटा दिए, उनकी फ्रेम नीचे उतार दी और बोला कि अब ये फ्रेम लेकर तुम जाओ फ्रांस और यहाँ पर अब लगेगी जमाल अब्दुल नासिर की फोटो। तो इस तरह से Suez Crisis 1956 की शुरुआत होती है। तो Egypt के इस Suez Canal नेशनलाइजेशन या फिर फ्रांस और इंग्लैंड की नज़र से देखें तो Suez Canal को हथियार लेने की घटना के कारण ये दोनों देश बहुत नाराज होते हैं, क्योंकि याद करो इंग्लैंड और फ्रांस ही तो हैं जिनका कंट्रोलिंग स्टेक है, मेजॉरिटी Suez Canal कंपनी में उन दोनों देशों का स्टेक है। तो ये दोनों काफ़ी नाराज हो जाते हैं, लेकिन तीन चार महीने फिर भी ये नासिर से बातचीत करने की कोशिश करते हैं, लगातार अपने एनवॉइस को भेजा जाता है। उस वक्त इंग्लैंड के प्राइम मिनिस्टर थे एंथनी ईडन। एंथनी ईडन नए नए प्राइम मिनिस्टर बने थे, उनके ऊपर बहुत एकदम ऐसा था कि अरे ये तो बहुत बड़ा क्राइसिस है, ईडन इससे निपटेंगे या नहीं। तो एंथनी ईडन ने चार महीने तक कोशिश करी कि नासिर को समझा दें कि देखो इस तरह की हरकत मत करो और हमारे जहाज़ को रोकने की तो सोचना भी मत। लेकिन इनको ये डर था कि नासिर किसी भी समय ब्रिटेन और फ्रांस या पूरे यूरोप की ऑयल सप्लाई को काट सकते हैं। और मैं आपको ये फिर से याद दिला देता हूँ कि मिडिल ईस्ट से सारा ऑयल Suez Canal होते हुए यूरोप पहुंचता था। तो ये जो डर था ना, ये इंग्लैंड फ्रांस का बहुत बड़ा डर था कि हमारे पेट्रोलियम शिपमेंट्स कट ऑफ हो जाएंगे। लेकिन फ्रांस और इंग्लैंड के सामने समस्या ये थी कि Egypt पर हमला करे तो कैसे करें, क्योंकि आप ऐसे लड़ाई शुरू नहीं कर सकते ना किसी पे, आपको कोई कारण चाहिए। अब आप सोचोगे कि Suez Canal को नेशनलाइज कर लिया तो ये तो प्रॉपर कारण है, लेकिन देखो नासिर ने ये नेशनलाइजेशन बहुत सोच समझ कर किया था। नासिर ने कोई गोली नहीं चलाई, किसी की हत्या नहीं करी, सैनिकों को मारा नहीं गया। ऑफकोर्स आर्मी आई थी Egypt की, लेकिन आर्मी आई और ऑफिस को खाली करवा दिया बस उन्होंने। और जितने भी शेयर थे ना, यानी याद है आपको फ्रांस के लोगों के शेयर हुआ करते थे, आम लोगों ने शेयर खरीदे थे एटीन सिक्सटी, एटीन फिफ्टीज़ में, उन लोगों को शेयर का प्राइस दिया गया। जो जिस दिन ये नेशनलाइजेशन हुआ था उस दिन जो पेरिस स्टॉक एक्सचेंज पर कंपनी का रेट था स्टॉक मार्केट में, उतना पैसा दे दिया गया उन लोगों को और प्रॉपरली बाय आउट कर लिया। बस इंग्लैंड का स्टेक बाकी रह गया था, इंग्लैंड की सरकार का स्टेक था तो वो सरकार तो लेगी नहीं, लेकिन जो पेरिस में लोगों के जो शेयर थे उनको सबको प्रॉपर पैसा दिया गया था। तो अच्छे से लीगल तरीके से नासिर ने ये सिचुएशन हैंडल करी थी। अब इंग्लैंड और फ्रांस सोच रहे थे कि यार ये Egypt पे हमला करें तो कैसे करें, Suez Canal अपने पास वापस लें तो कैसे लें। ऐसे में उन्हें Egypt का नटखट पड़ोसी इसराइल मिलता है। इसराइल इन दोनों देशों को बोलता है इधर आओ, मैं समझाता हूँ पूरा प्लान, ठीक है, स्कीम समझो। तो तीन देश, फ्रांस, ब्रिटेन और इसराइल, ये तीनों मिलकर करते हैं एक सीक्रेट कॉन्फ्रेंस। और इस कॉन्फ्रेंस में ये तय किया जाता है कि देखो इसराइल हमला करेगा Egypt के ऊपर और Egypt भी ऑफ कोर्स लड़ाई लड़ेगा इसराइल के आर्मी के साथ। इस लड़ाई को रुकवाने के लिए फ्रांस और ब्रिटेन लड़ाई में कूद पड़ेंगे, ये कहकर कि नहीं नहीं लड़ाई बंद करो, लड़ाई बंद करो, है ना। ओपनली वो इसराइल के साथ नहीं है, अंदर ही अंदर साथ में है, प्लानिंग पहले से हो रखी है। अक्टूबर के महीने में प्लानिंग हो गई थी और नवंबर में इसराइल ने हमला किया। तो नवंबर 1956 में होता है Suez Crisis. 29 अक्टूबर को इसराइल ने Egypt पर हमला कर दिया था और Egypt की फोर्सेस उनके सामने बिल्कुल भी टिक नहीं पाई। कैनाल पर आसानी से इसराइल का कब्जा हो गया। लेकिन जैसे ही इसराइल की आर्मी इस कैनाल तक पहुंची तो ब्रिटेन और फ्रांस चौधरी बनते हुए आ जाते हैं और बोलते हैं अरे ये क्या लड़ाई कर रहे हो, कैनाल तो हमारा है। इसराइल आंख मारते हुए, इसराइल तुम भी पीछे जाओ, Egypt तुम भी पीछे जाओ। लेकिन सबको सच्चाई तब तक पता चल चुकी थी, दुनिया में कोई भी बेवकूफ़ नहीं था इतना, सबको इनका समझ में आ गया था कि इसराइल, फ्रांस और ब्रिटेन मिले हुए हैं। दुनिया के सामने ये अभी भी यही बोल रहे थे कि नहीं नहीं इसराइल ने हमला किया है, हमारा इसमें कोई लेना देना नहीं है, हम तो बस अपना कैनाल बचाने के लिए आए हैं। लेकिन ब्रिटेन और फ्रांस जब इस लड़ाई में आते हैं तो यूनाइटेड नेशंस इन्वॉल्व होता है, यूनाइटेड स्टेट्स इन्वॉल्व होता है और यूएसएसआर भी इन्वॉल्व होता है। तो देखो ब्रिटेन और फ्रांस नेटो एलाइज थे, यूएस के करीबी दोस्त थे। तो जब ये एक प्रोमिनेंट अरब कंट्री पर, Egypt पर हमला करते हैं तो उस समय it was seen as an attack on the entire Arab world. और वैसे भी नासिर की इमेज क्या थी कि ये तो पूरे अरब देशों के नेता हैं, तो नासिर ने उस वक्त ऐसा माहौल बना दिया कि ये पूरे अरब कंट्रीज के ऊपर हमला है। तो इससे क्या हुआ कि यूएसए को ये लगा, अमेरिका को ये लगा कि ऐसा है कि ये सारे के सारे Arab countries, right from Saudi Arabia to Kuwait, जिनके साथ हम बड़ी मुश्किल से दोस्तियां बनाकर बैठे हैं, ये सब यूएसएसआर की तरफ चले जाएंगे। और यूएसएसआर धमकी भी देने लग गया था कि देखो Egypt पर हमला करोगे, Suez Canal को ब्लॉक करने की कोशिश करोगे, हम इन्वॉल्व होंगे। इस तरह के सिग्नल यूएसएसआर देने लग गया था। तो इसीलिए यूएसए ने अपने दोस्त फ्रांस और इंग्लैंड को ये कहा कि तुम है ना अपने जहाज़ यहाँ से बाहर निकालो। और बाय द वे इस समय कैनाल बंद रहा था कुछ महीनों के लिए, क्योंकि Egypt ने जब विड्रॉ करा था अपनी आर्मी को तो उन्होंने इस तरह से जहाज़ डुबा दिए थे और कैनाल को ब्लॉक करके चले गए थे। बहुत सारे इन्होंने जहाज़ पानी में डुबा दिए। तो ये जो Anglo Anglo French military expedition है, ये इनके बड़े भैया यूएसए के द्वारा खत्म करवा दिया गया। यूएसए ने कहा चुपचाप जाकर अपने घर पे बैठो, कोई भी Suez Canal में इंटरवीन नहीं करेगा, यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस के अधीन रहेगा और ये कैनाल Egypt के हवाले कर दो, तुम्हारा यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है, वैसे भी सौ साल पूरे होने वाले हैं, दस बारह साल में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यूनाइटेड नेशंस यहाँ पर इन्वॉल्व होता है, रेजोल्यूशंस पास किए जाते हैं, इंग्लैंड और फ्रांस को अपनी आर्मी पीछे खींचनी पड़ती है और ये इंग्लैंड के लिए बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग एक समय था, क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू के पहले बड़ा भाई कौन था? ग्रेट ब्रिटेन। छोटा भाई कौन था? यूएसए। जो ग्रेट ब्रिटेन कहता था वो एलाइड कंट्रीज करते थे, लेकिन Suez Crisis के समय रोल बदल गया। यूएसए जो अब तक छोटा भाई माना जाता था वो अब इन दो पुराने बड़े भैयाओं को, जिनके एम्पायर्स थे फ्रांस और इंग्लैंड, उन दोनों को घर पे बिठा रहा है। बोले कि अब तुम बहुत ज़्यादा चौधरी नहीं बनोगे, कहीं पर भी जाके चुपचाप घर पे बैठोगे। तो दिसंबर में ब्रिटिश और फ्रेंच ट्रूप्स अपने घर चले जाते हैं, मार्च में इसराइल भी विड्रॉ कर जाता है और इसके कारण शिपिंग चार महीने तक बंद रहती है। अप्रैल में जाकर ये सारे जहाज़ हटाए जाते हैं Egypt के द्वारा और कैनाल अब पूरी तरह से Egypt के हवाले कर दिया जाता है। Egyptian government Suez canal authority बनाती है और आज भी ये Suez Canal अथॉरिटी इस कैनाल को पूरा चलाती है। जो ओरिजिनल कंपनी थी जिस जो जिसने कैनाल बनाया था वो कंपनी आज भी एग्जिस्ट करती है, लेकिन अब वो दूसरे काम करती है, Suez Canal नहीं चलाती, लेकिन उसका नाम आज भी जीडीएफ Suez है। 1967 के सिक्स डे वॉर में जो अरब कंट्रीज और इसराइल के बीच में हुआ था, उस समय भी Suez Canal पर फाइटिंग हुई थी और Suez Canal में उस समय भी Egypt ने जाते जाते बहुत सारे जहाज़ों को डुबा दिया। Egypt की आर्मी उस समय भी वहाँ से बैकआउट कर गई थी, तो उन्होंने जहाज़ों को डुबाया और ये कैनाल अगले सात साल तक, आठ साल तक बंद रहा था। 1975 में जाकर कैनाल फिर से शुरू हो पाया और इस समय कई सारे जहाज़ कैनाल के बीच में फंस गए थे। पंद्रह जहाज़ थे जो आठ साल तक वहीं पर रहे और इनको येलो फ्लीट कहा जाने लगा, क्योंकि ये जहाज़ रेगिस्तान की आंधियों के कारण धीरे धीरे पीले पड़ गए थे और ग्रेट बिटर लेक में ये एंकर डालकर खड़े थे। हालांकि इनके क्रू को बाहर निकाल दिया गया, लेकिन ये जहाज़ पूरी तरह से, इनमें से ज़्यादातर जहाज़ सड़ गए थे, केवल एक या दो जहाज़ सही बचे थे 1975 में। और इसी बीच एक और लड़ाई हो जाती है इसराइल और अरब कंट्रीज़ में, योम किपूर वॉर 1973। 75 में कैनाल को रीओपन किया जाता है। 1979 में Egypt और इसराइल फाइनली समझौता करते हैं। Egypt इसराइल को रिकग्नाइज करता है और दोनों के बीच में एक शांति समझौता होता है। सिनाई पेनिनसुला से इसराइल वापस पुल आउट कर गया और Egypt के हवाले कर दिया हमेशा के लिए। और ये तय किया गया कि इसराइल के जहाज़ भी यहाँ से निकल सकेंगे, कोई भी कभी भी इसराइल के जहाज़ों को यहाँ पर नहीं रोकेगा। 1975 के बाद से कैनाल पर अच्छे से शांति बनी हुई है। पिछले 45-50 इयर्स में कोई ऐसी बड़ी इंपॉर्टेंट घटना नहीं हुई है। कभी कभार कोई जहाज़ यहाँ पर फंस जाता है तो उसको कुछ दिन में निकाल लिया जाता है, बाकी अच्छे से शांति है। उम्मीद करते हैं आने वाले 50-100 साल भी शांति रहेगी। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आई होप आपको अच्छा लगा हो। Pathfinder की टेस्ट सीरीज़ है, फ्री इनिशिएटिव है, इसको ज्वाइन कीजिए। डेली 12:30 बजे टेस्ट होता है और Unacademy Combat संडे को सुबह 11 बजे ऑर्गेनाइज हो रहा है, इसमें भी आप हिस्सा लीजिए। यहाँ पर आपके पास बहुत बड़ी scholarships जीतने का मौका मिलेगा। कोड Mahipal यूज़ कर सकते हैं, फ्री इनिशिएटिव है। Thank you very much, please subscribe to Pathfinder.